नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज जो मैंने क्वेश्चन लिया है वो energy efficiency in electrical utility utility subject से है। और ये जो क्वेश्चन पेपर है आप देख सकते हैं देख सकते हैं ये जो क्वेश्चन पेपर है ये जो है 28 मार्च 2021 को ये पूछा गया था, ठीक है। तो आइए सीधे चलते हैं न्यूमेरिकल पर। तो हमारा पहला न्यूमेरिकल है, पहला न्यूमेरिकल है question number two question number two question number two क्या कहता है, if the COP of a vapour compression system is 3.5 and the motor draws a power of 10.7 kilowatt at 80% motor efficiency, the cooling effect of vapour compression system will be. Okay, तो ये हमारा जो है क्वेश्चन है। तो इसका जो है हमको सीओपी फाइंड आउट करना है। हाँ, सॉरी, इसमें जो है सीओपी दिया हुआ है, सीओपी दिया हुआ है। और क्वेश्चन में क्या पूछा है हमसे, क्वेश्चन में हमसे ये पूछा है कि कूलिंग इफेक्ट जो है फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो कूलिंग इफेक्ट का और सीओपी का क्या रिलेशन है, ठीक है, ये हम समझ लेते हैं। देखिए solution number two, COP, COP बराबर क्या होता है, सीओपी होता है cooling effect, cooling effect in kilowatt divide by, divide by होता है मोटर इनपुट या कंप्रेसर का पावर जो इसमें यूज़ हो रहा है, कंप्रेसर पावर, ठीक है, ये भी किलोवाट में रहेगा, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर, यहाँ पर, आ, यहाँ पर क्वेश्चन में जो दिया गया है, यहाँ पर जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, जो सीओपी दिया है कितना दिया हुआ है, 3.5 दिया हुआ है, ठीक है। तो 3.5 हमने वैल्यू पुट किया, हमको कूलिंग इफेक्ट निकालना है, ठीक है, हमको जो है कूलिंग इफेक्ट वो निकालना है। तो कूलिंग इफेक्ट छोड़ दिया हमने जस का तस, डिवाइड बाई जो मोटर का, सॉरी जो कंप्रेसर का पावर है, कंप्रेसर का पावर कितना है, and the motor draws a power of 10.7 kilowatt, ठीक है, 10.7 किलोवाट। तो 10.7 किलोवाट इंटू यहाँ पर जो मोटर की एफिशिएंसी कितना है, zero point eight percent, eight, zero point eight percent हो जाएगा क्योंकि अस्सी परसेंट है, तो ज़ीरो पॉइंट एट जीरो, ठीक है। अब जो है इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो कूलिंग इफेक्ट, कूलिंग इफेक्ट यहाँ पर हो जाएगा three point five into ten point seven into zero point eight zero, ठीक है, ये हो जाएगा Three point five into ten point seven into zero point eight zero, ये हो जाएगा twenty nine point nine six, twenty nine point nine six kilo watt. Option में है क्या देख लेते हैं। ऑप्शन में हम ढूंढेंगे तो हम पाते हैं कि तीस किलो वाट है और यहाँ पर ट्वेंटी नाइन पॉइंट नाइन मतलब कि तीस किलो वाट ही है लगभग। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाता है। ठीक है, तो ये जो है क्वेश्चन जो है सॉल्व हुआ, राइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री। ठीक है, question number three, one of the thermal power plants operating with two numbers of 500 megawatt units has reported the operating heat rate of 11,250 kilojoule per kilowatt hour. The plant load factor PLF of the power plant is 73%. The operating efficiency of the power plant will be. ठीक है, तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि <clears throat> जो थर्मल पावर प्लांट है 500 मेगावाट के दो यूनिट हैं, टू नंबर्स लिखा है, और जो प्लांट का पीएलएफ है वो कितना दिया हुआ है, 73% होता है। तो प्लांट का पीएलएफ का मतलब क्या होता है, पीएलएफ यानी कि प्लांट लोड फैक्टर का मतलब होता है actual generation of electricity in 24 hours divide by जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है इन 24 आवर्स, 24 आवर्स, ठीक है, इंटू हंड्रेड। तो ये होता है प्लांट लोडिंग फैक्टर। ठीक है, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन नंबर थ्री, ठीक है, P L F, P L F equal to क्या होता है, actual generation, actual generation of power, यहाँ मैं लिख देता हूँ ट्वेंटी फोर आवर्स। ठीक है, नॉर्मली ट्वेंटी फोर आवर्स पे करते हैं, मंथ पे भी होता है, बट यहाँ पर हम ट्वेंटी फोर आवर्स पे लेंगे। Divide by installed capacity, installed capacity in twenty four hours, ठीक है, इंटू हंड्रेड। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर, यहाँ पर पी एल एफ कितना है, यहाँ पर जो पी एल एफ है वो है जीरो पॉइंट सेवन थ्री। ठीक है, यहाँ पर जो पी एल एफ है वो कितना है, जीरो पॉइंट सेवन थ्री है, सेवेंटी थ्री परसेंट की जीरो पॉइंट सेवन थ्री हो जाएगा। ठीक है, ओके, और यहाँ पर जो एक्चुअल जनरेशन है वो हमको जो है फाइंड आउट करना है, वो दिया नहीं है। Actual generation divide by installed capacity कितना है, टू इंटू फाइव हंड्रेड। ठीक है, दो नंबर के पावर प्लांट है, दो यूनिट है मतलब 500 मेगावाट के, तो दो इंटू पाँच सौ इंटू, अब ये जो जनरेशन है वो ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए हो रहा है, तो हम इसको जो है ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। किलो वाट आवर जैसे होता है वैसे हम यहाँ पर मेगावाट आवर निकालेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर एक्चुअली हम लोग एनर्जी निकाल रहे हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा actual generation Actual generation is equal to हो जाएगा zero point seven three into two into five hundred into twenty four, ठीक है। और ये हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा zero point seven three into two into five hundred into twenty four, ये हो जाएगा सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस, सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका मेगावाट, मेगावाट और इंटू हमने ट्वेंटी फोर आवर्स का मल्टीप्लाई किया है तो मेगावाट आवर हो जाएगा। मेगावाट क्यों है, क्योंकि यहाँ पर ये पाँच सौ मेगावाट है, ठीक है। ये आपका एक्चुअल जनरेशन हो रहा है, यानी कि जो प्लांट का जो कैपेसिटी है, जो प्लांट का जो पी एल एफ फैक्टर है उसके अकॉर्डिंगली जो चौबीस घंटे में कितना जनरेशन हो रहा है वो हो रहा है सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस मेगावाट आवर हो रहा है, ठीक है। ओके, अब जो है नेक्स्ट आते हैं सॉल्यूशन पर। नेक्स्ट जो है हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हीट रेट है, यानी कि हम टरबाइन को कितना हीट दे रहे हैं, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास किलो जूल का हीट दे रहे हैं पावर प्लांट में, थर्मल पावर प्लांट में। तो जो यूनिट जनरेशन हो रहा है वो एक यूनिट का जनरेशन हो रहा है, एक किलोवाट आवर का हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन लिख सकते हैं कि heat rate, heat rate equal to ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, ठीक है, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास किलो जूल पर किलोवाट आवर है। इसका मतलब क्या हुआ कि एक यूनिट, एक यूनिट में कितना हीट लग रहा है, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास किलो जूल, ठीक है। इसको मैं ग्यारह दशमलव दो पाँच मेगा जूल भी लिख सकता हूँ, एक दो तीन टेन पावर थ्री, तो थ्री और ये किलो थ्री, तो मतलब टेन पावर सिक्स हो गया। टेन पावर सिक्स का मतलब होता है मेगा, ठीक है, ऐसे आप समझ सकते हैं। तो, तो अगर ये जो है, ये तो एक घंटे के लिए है, अगर मैं इसे ट्वेंटी, सॉरी, ये जो है, ये जो है एक घंटे में इतना जनरेशन हो रहा है, तो ट्वेंटी फोर आवर्स में कितना जनरेशन होगा वो अगर मुझे निकालना हो तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे जो है ट्वेंटी फोर से जो है मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इसे जो है थोड़ा ऐसा समझते हैं। देखिए जो हमारा यूनिट है वो कितना है, पाँच सौ इंटू दो, यानी कि हज़ार मेगावाट का यूनिट है। तो हज़ार मेगावाट चौबीस घंटे में कितना जनरेट करता है और उसके लिए कितना हीट चाहिए होगा वो उस हिसाब से हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर एक किलोवाट आवर को हम ऐसा भी कह सकते हैं कि हज़ार, हज़ार मेगावाट है जो है, हज़ार मेगावाट जो हमारा कैपेसिटी है वो ट्वेंटी फोर आवर में कितना होगा, तो हज़ार इंटू ट्वेंटी फोर आवर, ठीक है, ट्वेंटी फोर आवर। अब जो है ये हज़ार क्या है, हज़ार मेगावाट का है, तो हज़ार मेगावाट यानी कि मैं इसको जो है Ten power three into kilo watt hour लिख सकता हूँ, क्योंकि ये ten power three, ten power three ये सिक्स हो जाएगा तो ये मेगावाट आवर हो जाएगा, तो हज़ार ये मिला के मेगावाट हो जा रहा है, मेगावाट आवर। और यहाँ पर ट्वेंटी फोर का मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर ये जो है आवर हो जा रहा है, ठीक है। I hope मेरा आप जो है समझ पा रहे होंगे कॉन्सेप्ट को, थोड़ा सा ही लेंदी हो जा रहा है ये जो सॉल्यूशन है, ठीक है। तो इतने के लिए क्या हो जाएगा, जब एक यूनिट जनरेशन के लिए हमको कितना हीट चाहिए था, ग्यारह दशमलव दो पाँच मेगा जूल, तो इतना यूनिट जनरेट हो रहा है, इसको एक्चुअली मैंने यूनिट में कन्वर्ट कर लिया है। इतना यूनिट जनरेट के लिए कितना हीट चाहिए होगा, ग्यारह दशमलव दो पाँच इंटू, अब ये सारे का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, हज़ार into twenty four into ten power three, ठीक है। मतलब कि हम कह सकते हैं इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, eleven point two five into हज़ार into twenty four into again हज़ार, ये आएगा कुछ इतना, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी twenty seven into ten power seven, ten power seven mega joule आएगा, मेगा जूल आएगा, ठीक है। यानी कि अगर प्लांट जो है फुल कैपेसिटी में चले, यानी कि जो 500 मेगावाट के दो हैं, मतलब हज़ार मेगावाट का अगर प्लांट है और वो 24 घंटे बिजली जनरेट अगर वो उसको करना है तो उसके लिए हमको जो है इतना हीट हमको जो है 24 घंटे के अंदर देना पड़ेगा, तब जो है वो हज़ार मेगावाट का बिजली जनरेट करेगा, ठीक है। इसका मतलब ये है। तो एक चीज़ हम जानते हैं, एक चीज़ हम जानते हैं, हम जानते हैं कि जो एक यूनिट होता है, एक यूनिट जो होता है वो क्या होता है, 860 किलो कैलोरी के होता है, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर, अ, यहाँ पर जो हमारा यूनिट आया था, कहाँ गया ये सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस ये आया था, है ना। तो सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस इंटू इसको हम करेंगे टेन टू पावर थ्री, अब ये यूनिट है तो किलो वाट आवर हो गया। अब समझ रहे हैं ना, ten power three, ten power three है, टेन पावर सिक्स मतलब मेगावाट आवर हो गया। तो मैंने इसको तोड़ के किलो वाट आवर में कन्वर्ट किया है, तो यहाँ पर ये टेन पावर थ्री हो गया, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, आठ सौ साठ इंटू सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस इंटू टेन पावर थ्री, इतना किलो कैलोरी हो जाएगा, ठीक है। तो इसे सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पर क्या आएगा, आठ सौ साठ इंटू सत्रह पाँच सौ बीस इंटू हज़ार, ये हो जा रहा है। ओके, ये तो थोड़ा सा आ, इसे ऐसे नहीं, इसे जो है हम ऐसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। आठ सौ साठ इंटू सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस, ये कितना हो जा रहा है, है ना, ये हो जा रहा है one five zero six seven two double zero, ठीक है।
One five zero six seven two double zero into ten power three, ठीक है, ये वाला थ्री किलो कैलोरी। अब इसे जो है, ये जो टेन पावर थ्री और ये के है, टेन पावर सिक्स मिल जा रहे हैं बन के, तो इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, छः सात दो हज़ार, इसको मैं मेगा लिख सकता हूँ, मेगा कैलोरी, ठीक है। अब इसे अगर मैं <clears throat> four point one eight four से डिवाइड कर दूँ, ठीक है, four point one eight four से डिवाइड कर दूँ, one five zero six seven two hundred divide by four point one eight seven, क्योंकि इसे मैं जो है कि मेगा जूल में कन्वर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, मेगा जूल हो जाएगा। तो ये कितना हो जाता है कट करके one five zero six seven two zero divide by, divide by four point eight one eight seven, ये हो जा रहा है, ये हो जा रहा है, जस्ट मिनट, मैंने लोग मुझे लगता है मुझे कैलकुलेशन में कुछ गलती किया है। हम्म, ये सॉरी, यहाँ पर जो है ये मल्टीप्लाई होगा, ये जो है मल्टीप्लाई होगा जब हम इसे जो है जूल की जगह, जब हम इसे जो है जूल में कन्वर्ट करेंगे तो ये जो है मल्टीप्लाई होगा four point one eight seven होगा, ठीक है। तो इसे अब जब हम करते हैं one five zero six seven two zero into four point one eight seven, तो ये हो जा रहा है सिक्स थर्टी, ठीक है, ये हो जा रहा है six thirty eight six three six point six, ये हो जा रहा है मेगा जूल, ठीक है। ये आ गया आपका जूल में, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक हो गया था, मुझे मल्टीप्लाई करना था बट मैंने डिवाइड कर दिया था, ठीक है। तो ये हो जा रहा है मेगा जूल, ठीक है। अब अब जो है हमारा ये निकल चुका है, तो अब हम ये कह सकते हैं कि सत्रह, तो अब हम ये कह सकते हैं कि एक्चुअल जो, अगर मुझे यहाँ पर एफिशिएंसी पूछा है प्लांट का, ठीक है, फाइंड आउट करना है, तो एक्चुअल में जो कहाँ गया, हाँ, एक्चुअल में अगर ये फुल कैपेसिटी प्लांट चलता तो यहाँ पर जो हीट मुझे लगता वो मुझे कितना लगता, two seven into ten power seven लगता, ठीक है। बट एक्चुअली जो हमारा प्लांट का जो जनरेशन हो रहा है वो हो रहा है सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस मेगावाट का। तो इस हिसाब से जो हमारा हीट का कंजम्पशन है, एक्चुअल यूज़ मतलब जो हुआ हीट का वो कितना हुआ, वो हुआ है six thirty eight six three six, इतना हीट का, इतना मेगा हीट का, मेगा जूल हीट का जो है इतना यूज़ हुआ है, ठीक है। तो ये तो यूज्ड हीट हो गया, ठीक है। और एक्चुअली जो हमने इनपुट हीट कितना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है, क्योंकि इतनी ये जो है फुल कैपेसिटी है प्लांट का, ठीक है। तो अगर मैं, अगर मैं आउटपुट कितना मिला, इतना मिला, सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस जो है मेगावाट का जनरेशन हुआ है, मतलब ये हमारा आउटपुट है जो कि हमने इसको जो है हीट में कन्वर्ट किया है। तो अगर मैं आउटपुट हीट कितना मिला है? छः सौ तीस आठ छः तीन छः, छः सौ तीस आठ छः तीन छः point six divide by, divide by जो मेरा इनपुट हीट कितना था, अगर हज़ार मेगावाट कैपेसिटी पे फुल चलता तो ये था twenty seven into ten power seven, ठीक है, ये मेरा इनपुट हीट था twenty seven into ten power seven, ये दोनों मेगा जूल में है, ठीक है, इंटू हंड्रेड क्योंकि एफिशिएंसी निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इसे जब मैं निकालूंगा तो मुझे कितना मिलेगा, six thirty eight six three six point six divide by twenty seven into ten power seven, answer into hundred, answer into hundred, two point three, just a minute, मुझे यहाँ पर फिर से कैलकुलेशन करना पड़ेगा, ठीक है। One five zero six seven two zero into four point one eight seven, okay, six three zero eight six three six, six three zero eight six three six point six four, right. ये हमारा जो है आउटपुट हीट हो गया। हम्म, ओके, सॉरी मैंने यहाँ पर एक ज़ीरो कम लिया है, ये एक ज़ीरो जो है कम लिया है ये, ठीक है। तो actually one five zero six seven two double zero into, into क्या हो जाएगा फोर पॉइंट वन एट सेवन, ठीक है, फोर पॉइंट वन एट सेवन ये हो जाएगा ये six three eight six, six three zero eight six, six three zero eight six three six eight six three six three double six हो जाएगा, थ्री डबल सिक्स हो जाएगा, राइट। तो मैं पॉइंट को छोड़ देता हूँ, six three zero eight six three double six, ये हमारा एक्चुअल आउटपुट हो जाएगा, राइट। तो मैंने ये क्वेश्चन में कुछ गलत लिया था इसलिए आंसर गलत आ रहा था, ठीक है। तो ये हमारा दशमलव यहाँ नहीं रहेगा। अब जो है फिर से इसको जो है सॉल्व करते हैं, ठीक है। Six three zero eight six three double six divide by twenty seven into ten power seven, ये होता है जीरो पॉइंट टू थ्री, ठीक है। तो zero point two three into hundred, ठीक है, ये होता है ट्वेंटी थ्री परसेंट। तो जो प्लांट की एफिशिएंसी है वो होगा ट्वेंटी थ्री परसेंट, ठीक है, ओके। तो इसमें जो एफिशिएंसी है वो कितना दिया हुआ है, एक्चुअली जो आंसर लिया गया है थर्टी टू परसेंट लिया गया है। तो मुझे लग रहा है कि ट्वेंटी थ्री होना चाहिए, फ्लिप होना चाहिए, बट थर्टी टू लिया गया है। तो मुझे लग रहा है कि या तो आंसर गलत है या जो मैंने कुछ जो सॉल्यूशन किया शायद वो गलत हो। तो मुझे लेकिन लगता नहीं कि मैंने आंसर जो है गलत निकाला है, ट्वेंटी थ्री परसेंट ही होना चाहिए। तो लेकिन क्योंकि इसमें आंसर जो है थर्टी टू परसेंट दिया है, बट जो क्वेश्चन निकालने का जो स्टेप है वो यही होगा, ठीक है। तो आप जब नेक्स्ट क्वेश्चन इस तरह का मिले तो उसे जो है इसी तरीके से आप सॉल्व कीजिए, ठीक है। वैसे थोड़ा लेंदी प्रोसेस है, भले ही ये जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आया है, बट जो निकालने का तरीका है वो सही है, ठीक है। ओके, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the the illuminance is 10 lumen per meter square from a lamp at 1 meter distance. What will be the illuminance in lumen in lumen per meter square at 2 meter distance from lamp? ठीक है, ये जो है क्वेश्चन है, तो इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन नंबर सिक्स, ठीक है, सॉल्यूशन नंबर सिक्स। तो हम जानते हैं, हम क्या जानते हैं, ई वन बट्टा ई टू इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी टू का square divide by D one का स्क्वायर। ये मैंने पिछले बार भी कराया है। तो यहाँ पर जो ई वन है, इल्यूमिनेंस का वैल्यू कितना है, दस है, ठीक है, तो ये दस हो गया डिवाइड बाई, अब ई टू निकालना है, ठीक है, ई टू निकालना है तो ई टू ये हो गया। अब यहाँ पर डी टू की वैल्यू क्या दिया हुआ है, डी टू दिया है, दो मीटर डिस्टेंस पर निकालना है, तो हमने दो का स्क्वायर कर दिया, ठीक है। और जो इनिशियली जो डिस्टेंस था कितना, वन मीटर था, ठीक है, ये हो गया। तो ई टू की वैल्यू क्या हो जाएगा, दस डिवाइड बाई दो थ्री चार, ठीक है, तो ये आप सो जो है दो दूनी चार, दो पंचे दस, मतलब टू पॉइंट फाइव, ये आपका जो है आंसर हो जाएगा। टू पॉइंट फाइव यहाँ पर ऑप्शन में है आंसर, ठीक है। ओके, आते हैं नेक्स्ट सॉल्यूशन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, question number twelve, ठीक है। The theoretical synchronous speed of four pole motor operating at fifty hertz will be, यानी कि चार पोल का मोटर है तो उसका जो है सिंक्रोनस स्पीड जो है क्या होगा, ठीक है। तो इसमें सीधा सा फॉर्मूला होता है सॉल्यूशन ट्वेल्व, ठीक है, स्पीड निकालना है सिंक्रोनस, तो ये क्या हो जाता है छः हज़ार divide by number of pole, number of pole कितना है चार है, ठीक है, तो पंद्रह चौके साठ, पंद्रह सौ आर पी एम, ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। छः हज़ार कैसे आया, क्योंकि यहाँ पर जो वन ट्वेंटी एफ होता है ना, तो one twenty into frequency fifty, बारह पंजे साठ, मतलब छः हज़ार divide by number of pole, तो ये पंद्रह सौ आर पी एम, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number thirteen. Question number thirteen क्या है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, if water is flowing through a cooling tower at one twenty metre cube per hour with five degree centigrade range, the load on cooling tower at ambient with wet bulb temperature at of thirty three degree centigrade is, ठीक है। तो इसमें कुछ करना नहीं है, बस आप एक चीज़ कर लीजिए, M C P delta T, जो कि मेरा फेवरेट फार्मूला है, उसे आप लगाइए और आंसर आ जाएगा।
सॉल्यूशन थर्टीन, ठीक है। तो कितना है लोड, कूलिंग टावर पे लोड कितना है, ठीक है, तो वो कितना हो जाएगा M C P delta T, ठीक है। तो यहाँ पर if water is flowing through a cooling tower at one twenty metre cube per hour, तो वन ट्वेंटी इंटू हज़ार मैं कर दूँ, मतलब वाटर का डेंसिटी हज़ार कर दूँ, तो ये क्या हो जाएगा, के जी पर आवर हो जाएगा, ठीक है। तो ओके, तो ये एम मिल गया। सी पी वाटर का कितना होता है, वन होता है। डेल्टा टी रेंज कितना दिया है, पाँच डिग्री सेंटीग्रेड दिया है, ठीक है। रेंज कितना है, पाँच डिग्री सेंटीग्रेड है, मतलब यही हमारा रेंज है, तो ये पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा, बारह पंजे साठ, ठीक है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है, एक दो तीन चार, ठीक है। तो ये इतना जो है ये आ गया किलो कैलोरी में, इसका जो है आंसर आ गया, ठीक है, ओके। अब जो है <clears throat> किलो कैलोरी, ये, ये क्योंकि मास जो है आवर में था, के जी पर आवर, तो किलो कैलोरी पर, पर आवर हो जाएगा, राइट, ठीक है। यूनिट में गड़बड़ी नहीं करना है, ठीक है। तो इसे जब हम क्या जो है टन में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होता है, एक किलो कैलोरी पर आवर को जब हम टन में कन्वर्ट करते हैं तो क्या करते हैं, तीन हज़ार चौबीस से डिवाइड करते हैं, क्योंकि एक टन रेफ्रिजरेंट इक्वल टू होता है तीन हज़ार चौबीस किलो कैलोरी पर आवर, ठीक है। तो इसको जो है डिवाइड बाई तीन हज़ार चौबीस से करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, one ninety eight point four, one ninety eight point four T R, ये इसका आंसर हो गया, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। इसमें जो है डब्ल्यू बी टी का कोई मतलब नहीं लेने का, क्योंकि हमारा सारा वैल्यू तो इससे निकल गया। हीट लोड जो है M C B delta T से पता चला कितना हीट लोड है, ठीक है, तो इससे आप कंफ्यूज मत होइए, है ना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, question number fifteen, a hotel building has four floors each of hundred one thousand metre square area. If the interior lighting power allowance for the hotel building is forty three thousand watt, the lighting power density is. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, ठीक है, सॉल्यूशन फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पर एलपीडी का फॉर्मूला क्या होता है, लाइट पावर डेंसिटी का ये होता है total floor area, sorry lighting power, lighting power divide by होता है total floor area, total floor area. तो लाइटिंग पावर कितना दिया हुआ है, फोर्टी थ्री थाउजेंड वाट दिया हुआ है, ठीक है। तो forty three thousand watt divide by total floor area कितना हो जाएगा, four floor one thousand metre square, मतलब एक फ्लोर का जो स्क्वायर एरिया है एक हज़ार है, ठीक है, और यहाँ पर चार फ्लोर है, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे चार इंटू हज़ार स्क्वायर मीटर, तो एक दो तीन, एक दो तीन, फोर्टी थ्री बटा फोर, इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, Forty three divide by four, ये आएगा ten point seven five, ten point seven five, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टेन पॉइंट सेवन फाइव यहाँ पर दिया है ऑप्शन में, ठीक है, ओके। हाँ, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three, question number twenty three, question number twenty three क्या है? Shaft power of the motor driving, shaft power of the motor driving a pump is twenty kilowatt, the motor efficiency is zero point nine, zero point nine and pump efficiency is zero point five five at that operating load, the power transmitted to the water is. तो यहाँ पर दो चीज़ दिया हुआ है, ठीक है, दो एफिशिएंसी दिया हुआ है, ट्वेंटी थ्री, सॉल्यूशन ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ पर जो मोटर है, ये हो गया मोटर, ये कपलिंग हो गया, और यहाँ पर, यहाँ पर ये हो गया आपका पंप हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, shaft power of the motor driving a pump is twenty kilowatt, मतलब यहाँ पर जो हमको जो है मिल रहा है ट्वेंटी किलोवाट मिल रहा है मोटर के आउटपुट शाफ्ट पे। The motor efficiency is zero point nine, ठीक है, मोटर एफिशिएंसी कितना है, मोटर एफिशिएंसी कितना है ज़ीरो पॉइंट नाइन, ठीक है, and pump efficiency zero point five five, pump का एफिशिएंसी कितना है, पंप का एफिशिएंसी है zero point five five, right, okay. That operating load, the power transmit to the water is, ठीक है। तो यार आप एक बात बताइए, पंप से ही जो है पा-, जो पावर है उस वाटर में जाएगा ना, तो पंप से किस में जाएगा, वाटर में, जो आउटपुट, जो पंप का आउटपुट है उसमें जाएगा, पावर ट्रांसफ़र होगा। यानी कि अपने क्या फाइंड आउट करना है, अपने को फाइंड आउट करना है the power transmit to the water, मतलब पंप के आउटपुट में कितना किलोवाट का पावर आ रहा है वो फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको क्या देखना पड़ेगा, यहाँ पर हमको ये देखना पड़ेगा कि इसका जो पंप का एफिशिएंसी है वो क्या है और पंप का इनपुट जो पावर है वो क्या है। तो पंप का इनपुट पावर क्या होगा, जो मोटर का आउटपुट होगा, मतलब बीस किलोवाट का इनपुट होगा इसमें, ठीक है। तो इनपुट कितना है, बीस किलोवाट का है, और आउटपुट कितना है वो निकालना है, और एफिशिएंसी जो है दिया हुआ है। तो सिंपली इसमें क्या करना है, एफिशिएंसी बराबर क्या होता है, आउटपुट बटा इनपुट। अपने क्या निकालना है, आउटपुट पावर निकालना है, ठीक है। तो आउटपुट पावर निकालना है, एफिशिएंसी कितना, zero point five five, zero point five five into output अपने को निकालना है, आउटपुट डिवाइड बाय इनपुट कितना है, मोटर पंप के लिए कितना है इनपुट, बीस किलोवाट, बीस। तो आउटपुट पावर क्या हो जाएगा, zero point five five into twenty, ठीक है।
Zero point five five into twenty, ग्यारह किलो वाट, ग्यारह किलो वाट, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। ग्यारह किलो वाट आपका आंसर हो गया, ऑप्शन में ग्यारह किलो वाट है। आप जो है कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ पर दो एफिशिएंसी दिया है, मोटर का भी दिया है zero point nine, zero point nine तो वो लेंगे, वो लेने कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हमको काम तो पंप से है ना, पंप के आउटपुट से है, तो पंप का आउटपुट तो हमको मिल गया, तो ऐसे जो है सॉल्व करते हैं। ये सॉल्व करने का इस तरीके का तरीका है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty five. Question number twenty five, A pump with 200 mm impeller is delivering a flow of 120 meter cube per hour. If the flow is to be reduced to 100 meter cube per hour by trimming the impeller, what should be the approximate impeller size? ठीक है, तो इसके लिए क्या हो जाएगा सॉल्यूशन? देखिए पंप का डिस्चार्ज दिया हुआ है और पंप का डायमीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो सॉल्यूशन 25, हम्म, पंप का जो a pump with pump with दो two hundred M M M impeller, मतलब जो इम्पेलर का जो, अ, पहले तो ये देखिए कि यहाँ पर फ्लो रेट है और यहाँ पर पंप का डाया दिया हुआ है, ठीक है। तो फ्लो रेट और पंप के डाया में क्या रिलेशन होता है, ये होता है Q one by Q two equal to होता है D one by D two. Simply इसको हमेशा याद रखिए, क्वेश्चन हमेशा आता है, ठीक है, ये होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं जो इनिशियली जो कितना दिया हुआ है, जो, अ, अ, pump with two hundred M impeller दिया है, मतलब इसका जो इनिशियली डाया कितना है 200 है, ठीक है। तो टू हंड्रेड डी वन हो गया, okay. Is delivering flow of 120 metre cube per hour, मतलब जो इनिशियली जो फ्लो है वो कितना है 120 है, ठीक है। If the flow is to be reduce to 100, ठीक है, फ्लो जो है अब क्यू टू कितना हो गया 100 हो गया, ठीक है। By trimming the impeller, impeller को छोटा करने पर, तो what should be the approximate impeller size, मतलब डी टू जो है फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो डी टू क्या हो जाएगा two hundred into hundred divide by one twenty, ठीक है। तो इसे जो है जब सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा दो सौ into hundred divide by one twenty, ये आएगा one sixty six point six seven M M, ठीक है। ऑप्शन में है क्या, ऑप्शन में ये 167 मतलब 166.67, ठीक है, ऐसा आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ये आंसर है। और वैसे भी आप जो है इसको सिंपली सॉल्व कर सकते हैं। इसमें आपको सीधा बोला गया है कि 200 एम का इम्पेलर है जो कि ट्रिम हुआ है, ठीक है, तो आप जो है निकाल सकते हैं कि अगर 120 से 100 गया है जो फ्लो है, 120 पहले, पहले फ्लो कितना था, 120 था, और अभी फ्लो कितना हुआ, 100 हुआ, मतलब 20% का जो है फ्लो में कमी आया। तो इस जाहिर सी बात है इसके इम्पेलर में भी 20% कमी आएगा, तो 200 का 20% में कमी आना मतलब कितना हो जाएगा, 160 के आसपास हो जाएगा, ठीक है। तो आप उसके अंदाज से भी निकाल सकते हैं ऐसा सिंपली, इसमें आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ओके। तो ये हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्यूशन पर आते हैं। नेक्स्ट है, ये तो मुझे लगता है सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आप खुद ही कर लेंगे। The input of a 900 kilowatt rated motor operating with 90% है, 90% है तो कितना हो जाएगा, 1000 किलोवाट सिंपली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, ठीक है, क्वेश्चन नंबर है 30। A package, a package air conditioner of 5 TR capacity delivers a cooling effect of 4 TR if the energy efficiency ratio is 2.90, the power in kilowatt drawn by the compressor would be, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो पूछा गया है एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो के पे बेस्ड करके, ठीक है, ओके। तो solution number 30, energy efficiency ratio, energy efficiency ratio, इसका फॉर्मूला होता है रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट इन वाट या किलोवाट दोनों में चलता है, divide by power input to compressor, power input to compressor, ठीक है। तो यहाँ पर एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो कितना दिया हुआ है, 2.90 दिया हुआ है, तो 2.90 यहाँ हमने रख दिया, ठीक है। और रेफ्रिजरेटिंग इफेक्ट कितना दिया हुआ है, देखिए जो पैकेज एयर कंडीशनर है उसका जो कैपेसिटी है वो तो 5 टी आर का है, बट एक्चुअली वो इफेक्ट कितने टन का दे रहा है, 4 टन का दे रहा है, तो हमको जो दे रहा है इफेक्ट वो लेना है, ठीक है। तो जो दे रहा है इफेक्ट क्या है, 4 टन आर, 4 मतलब four into three point five से हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि हमको जो है ये किलो वाट में लेना है, और एक टन रेफ्रिजरेंट बराबर होता है 3.5 किलो वाट, तो 4 टन रेफ्रिजरेंट कितना हो जाएगा, फोर इंटू थ्री पॉइंट फाइव, तो टोटल किलो वाट निकल जाएगा, ठीक है। डिवाइड बाई, डिवाइड बाई जो पावर इनपुट टू कंप्रेसर है वो तो जस का तस रहेगा क्योंकि यही हमको फाइंड आउट करना है। तो पावर ऑफ कंप्रेसर, ठीक है, तो power of compressor equal to क्या हो जाएगा, 2.90 डिवाइड बाई 4 इंटू 3.5, ठीक है। तो ये हो जाएगा 2.9 डिवाइड बाई 4 इंटू 3.5, ठीक है। तो हम्म, हम्म, 0.2 आ रहा है, zero point two, zero point two तो ऑप्शन में, ऑप्शन में जो आंसर है वो कितना है, 4.84 है, ठीक है। तो हमने कहीं गलती किया है क्या सॉल्व करने में? हम्म, four point three, oh sorry, 4.35 तो ऊपर रहेगा, डिवाइड बाई 2.9 नीचे रहेगा, उल्टा कर दिया मैंने। Four point three five, sorry, four into three point five, right, four into three point five divide by two point nine, four point eight, ये जो हमारा आंसर है 4.84 यही था, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, राइट, ओके। चलिए आते हैं नेक्स्ट सॉल्यूशन पर। नेक्स्ट सॉल्यूशन क्या है, क्वेश्चन नंबर है 31। क्वेश्चन नंबर 31 क्या है, a fan is drawing 16 kilowatt at 800 R P M, if the speed is reduced to 600 R P M then the power drawn by the fan would be, ठीक है। जो पिछले बार हमने क्वेश्चन किया था वो फैन पे, अ, वो पंप पे बेस्ड था, और अभी जो क्वेश्चन कर रहे हैं वो किस पे बेस्ड है, वो फ़ैन पे बेस्ड है। तो दोनों में तीन नियम तो होते हैं, एक फ़ैन लॉ बोलते हैं और उसमें जो है पंप लॉ बोलते हैं। तो यहाँ पर अब हम जो, अब हम जो है फ़ैन लॉ का नियम का उपयोग करेंगे, है ना। तो चलिए सॉल्यूशन नंबर है 31, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज़ दिया है फ़ैन में, एक किलो वाट दिया है और एक आरपीएम दिया है। तो दोनों में क्या रिलेशन होता है फ़ैन में? फ़ैन में होता है P one by P two equal to क्या होता है, N one by N two का होल क्यूब, ठीक है। पावर और आरपीएम में फ़ैन में ये रिलेशन होता है। तो यहाँ पर अ फ़ैन इज ड्रॉइंग कितना दिया हुआ है, 16 किलो वाट दिया है, मतलब पी वन की वैल्यू कितना है, 16 है, तो 16, ठीक है। उसके बाद जो है एन वन की वैल्यू कितना दिया हुआ है, 800, ठीक है, 800 R P M divide by, और जो एन टू का वैल्यू कितना दिया इज रिड्यूस टू 600 आरपीएम, ठीक है, तो 600 आरपीएम, ठीक है। और अपने को क्या then the power drawn by the fan, मतलब पी टू निकालना है, ठीक है, पी टू निकालना है। तो पी टू क्या हो जाएगा, सीधा काट देते हैं अंदर में, दो चौके आठ, दो तिहाई छः, ठीक है। तो पी टू इधर जाएगा तो सोलह into three into three into three divide by four into four into four, ठीक है। तो ये हो जाता है चार चौके सोलह, चार और चार कैंसिल हो गए, तो ये हो गया तीन तीन नौ तीन सत्ताईस डिवाइड बाई चार, ठीक है। तो सत्ताईस बटा चार कितना होता है, सत्ताईस बटा चार होता है सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, six point seven five, six point seven five kilo watt, ये हमारा आंसर हो गया, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो ये सॉल्व हो जाता है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट तो इसमें कोई इसमें न्यूमेरिकल नहीं, नहीं दिख रहा है, ठीक है। ओके, एक न्यूमेरिकल है, एक न्यूमेरिकल है, बट मैंने चूँकि ये न्यूमेरिकल मुझे लगता है मैंने करवाया है, लोड टाइम अनलोड टाइम में दिया है, और तो और उसमें फ्लो रेट दिया हो तो उसका जो है लीकेज टेस्ट, लीकेज क्वांटिटी कितना होगा आप कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो आप जो है इसे सॉल्व कर लीजिएगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कुछ रहता नहीं है, ये आप सॉल्व करने का फॉर्मूला सिंपल बता देता हूँ। जैसे लीकेज क्वांटिटी आप निकालेंगे तो load time divide by total time, load time plus unload time into जो है जो यहाँ पर जो, यहाँ पर जो फ्लो रेट है उसे अगर आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो जो लीकेज क्वांटिटी है वो फाइंड आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है इसका सॉल्यूशन है, ठीक है। ओके ओके, अब जो है यहाँ पर इसमें न्यूमेरिकल तो नहीं है इस पेज में। अब हम जो है नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है what will be the blow down loss of cooling tower if evaporation loss is 15.32 metre cube per hour what and C O C is 2.7, ठीक है। तो इसमें भी कुछ करना नहीं है, इसको भी मैं सॉल्व नहीं कराऊंगा, इसे आप जो है पिछले वीडियो को देख लीजिए, वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इसमें सिंपली फार्मूला होता है, जो ब्लो डाउन लॉस है उसका फार्मूला क्या होता है, ब्लो डाउन निकालना है तो blow down loss equal to होता है evaporation loss divide by C O C minus one. तो इवापोरेशन लॉस आपको दिया है, सी ओ सी की वैल्यू 2.7 है, तो इसको जो फार्मूला वगैरह पुट करेंगे तो आंसर निकल, निकल जाएगा, ठीक है। तो इसे भी आप जो है सॉल्व कर सकते हैं, है ना, ठीक है। अगर फिर भी आपको लगता है कि क्वेश्चन जो है सॉल्व नहीं हो पा रहा है आपसे, तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा कौन से क्वेश्चन का आपको सॉल्यूशन चाहिए, मैं आपको कमेंट में सॉल्यूशन लिख करके भेज दूंगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 44, question number 44, the power factor of an electrical system having an active power of 100 kilowatt and reactive power of 80 K V R will be. तो इसमें जो है पावर फैक्टर जो है फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, ठीक है, इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, देखिए इसमें जो है हम एक जो है ट्रायंगल बनाएंगे, ठीक है, ये ट्रायंगल बनाएंगे, ये ट्रायंगल मैंने आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ, और ये हो जाएगा कॉस थीटा फाई, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या पूछा, पावर फैक्टर पूछा है, ठीक है। यहाँ पर एक्टिव पावर कितना है, हंड्रेड किलो वाट का है, ठीक है, हंड्रेड किलो वाट का एक्टिव पावर है। तो ये जो होता है बेस ट्रायंगल का हंड्रेड किलो वाट का ये हो गया, इसे हम बोलेंगे एक्टिव पावर, ठीक है। और जो परपेंडिकुलर रहता है ये होता है के वी आर लोड बोलता है, ये होता है के वी आर लोड, ठीक है। तो यहाँ पर के वी आर लोड कितना दिया है, एटी का दिया हुआ है, ठीक है। तो ये हो जाएगा एटी के वी ए आर, ठीक है। थीटा के सामने जो परपेंडिकुलर रहेगा वो इसका परपेंडिकुलर हो गया, और उसमें जो वैल्यू आता है वो के वी आर में आता है, ठीक है। और ये जो हाइपोटेन्यूज बन रहा है, कर्ण बन रहा है, इसे हम कहते हैं के वी ए। तो यहाँ पर के वी ए कितना है वो अपने को नहीं पता है, ठीक है, वो अपने को फाइंड आउट करना पड़ेगा। और यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में जो है पावर फैक्टर पूछा है, मतलब कॉस थीटा पूछा है। तो कॉस थीटा का यहाँ पर मतलब क्या होता है, कॉस थीटा होता है active power divide by apparent power. तो यहाँ पर एक्टिव पावर क्या है, हंड्रेड है, हंड्रेड है, और ये जो पावर है एपरेंट पावर, ये हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है, के वी ए। जब ये फाइंड आउट होगा, जब ये फाइंड आउट होगा तब हम जो है कॉस थीटा फाइंड आउट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हाइपोटेन्यूज का हम फॉर्मूला लगा के इसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हंड्रेड का स्क्वायर प्लस एटी का स्क्वायर, इसे सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, one twenty eight point zero six, ठीक है, one twenty eight point zero six K V A, ठीक है। तो कॉस थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, hundred divide by one twenty eight point zero six, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, hundred divide by one twenty eight point zero six, ये हो जाएगा zero point seven eight, zero point seven eight, ये हमारा पावर फैक्टर हो गया, ठीक है। आंसर में है क्या, ऑप्शन में, ऑप्शन में जीरो पॉइंट सेवन एट है, मतलब ये हमारा आंसर है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number forty five. Question number forty five क्या है, a twenty two kilo watt motor rated for four fifteen volt forty two amps and zero point eight power factor will have an efficiency of, ठीक है। तो एक ट्वेंटी टू किलो वाट का मोटर रेटेड है जो कि रनिंग कंडीशन में क्या है, रनिंग कंडीशन में जो चल रहा है, जिस कंडीशन में वो है चार सौ पंद्रह वोल्ट फोर्टी टू एम्स दे रहा है और zero point eight power factor पर चल रहा है। तो मोटर का एफिशिएंसी फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो पहले तो अपने को ये पता करना है, सॉल्यूशन नंबर फोर्टी फाइव, पहले तो अपने को ये पता करना है कि रनिंग कंडीशन में जो फैन, जो मोटर चल रहा है वो कितना किलोवाट कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। तो पावर, पावर बराबर क्या होता है, root three V I V I cos theta, ठीक है। तो रूट थ्री मतलब one point seven three two, V की वैल्यू कितना है यहाँ पर चार सौ पंद्रह, यानी zero point one, zero point four one five ले सकता हूँ क्योंकि हमको किलो वाट में आंसर चाहिए। और forty two amps, forty two amps into I की वैल्यू फोर्टी टू एम्स हो गया, जो पावर फैक्टर कितना जीरो पॉइंट एट है। तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा one point seven three two into zero point four one five into forty two into zero point eight, ये आया ट्वेंटी फोर, ठीक है, ये आया twenty four, twenty four, twenty four, ठीक है। तो यहाँ पर, यहाँ पर ट्वेंटी फोर किलो वाट आ गया, ठीक है, ठीक है। थोड़ा सा मैंने गलत टर्म बोल दिया था, एक्चुअली जो मोटर है और twenty two kilo watt motor rated for इतना, मतलब जो रेटेड है वो इतना पे है, मतलब एक्चुअल में उसको इतना कैपेसिटी पे चलना चाहिए, तो चलना चाहिए वो कितना है ट्वेंटी फोर किलो वाट है, और जो आउटपुट मिल रहा है मोटर का किलो वाट में कितना मिल रहा है ट्वेंटी टू किलो वाट का मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा twenty two output divide by twenty four into hundred, तो अब निकालेंगे तो क्या मिलेगा, ठीक है, twenty two hundred divide by twenty four, ninety one point six six, ninety one point six percent जो है इसका एफिशिएंसी है मोटर का, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन में है क्या, नाइन्टी वन परसेंट है, ठीक है, ओके ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, ठीक है। If the power consumed by an air conditioner compressor is one point seven kilo watt per ton of refrigeration then its energy efficiency ratio is. तो फिर से वही क्वेश्चन आ गया एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो का, ठीक है। तो सॉल्यूशन नंबर फोर्टी सेवन क्या हो जाए, फोर्टी सिक्स क्या हो जाएगा, एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो। ऐसा लगता है इस क्वेश्चन पर बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल पूछा है, ओके। तो वीडियो भी लंबा बन रहा है तो आप प्लीज़ बोर मत होइएगा, ओके। अच्छा चलिए, <clears throat> तो एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो हमारा बराबर क्या मैंने बताया था आपको, refrigeration effect, refrigeration effect divide by मैंने क्या बताया था, ये किलो वाट में रहेगा ना, किलो वाट डिवाइड बाई मैंने क्या बताया था, कंप्रेसर पावर, कंप्रेसर पावर, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, आ, एयर कंडीशनर जो पावर लग रहा है कितना लग रहा है, वन पॉइंट सेवन किलो वाट का लग रहा है, तो वन पॉइंट सेवन किलो वाट का कंप्रेसर पावर हो गया। पर टन ऑफ रेफ्रिजरेशन, मतलब जो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट कितना है, एक टन का है, एक टन मतलब क्या हो जाएगा, three point five kilo watt, multiply कर देंगे तो, ठीक है। तो three point five divide by one point seven, ठीक है। तो एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो जो निकल जाएगा, क्या आएगा value, three point five divide by one point seven, Two point zero six, two point zero six, ये आपका डबल ई आर आ गया, ठीक है। ऑप्शन में है क्या? ऑप्शन में है, तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है, ओके। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 48। A DG set is consuming 70 litre per hour diesel oil. If the specific fuel consumption is 0.33 litre per kilowatt hour, what is the KVA loading at 0.8 power factor? ठीक है, तो इससे भी जो है सॉल्व कर लेते हैं। मुझे लगता है इस क्वेश्चन पर मैं बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन, अच्छे अच्छे टाइप के क्वेश्चन और सारे टाइप के क्वेश्चन जो है लगता है पूछे गए हैं। तो मेरे ख्याल से अगर आप ये क्वेश्चन सेट कर लेते हैं तो आप बहुत सारे न्यूमेरिकल को एग्जाम में सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर हमको, हमको ये फाइंड आउट करना है, के वी ए फाइंड आउट करना है, ठीक है, के वी ए फाइंड आउट करना है और यहाँ पर पावर फैक्टर दिया हुआ है, तो इसका मतलब क्या हुआ, फिर से वही लगा देंगे, कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, के डब्ल्यू बटे के वी ए, ये होता है, ठीक है। तो हमको फाइंड आउट क्या करना है, ये फाइंड आउट करना है, ठीक है। और यहाँ पर कॉस थीटा दिया हुआ है 0.8 और जो के डब्ल्यू है, ठीक है, के डब्ल्यू निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या दिया है, 70 लीटर पर आवर का डीजल कंजम्पशन है, 70 लीटर पर आवर का डीजल कंजम्पशन है, ठीक है। और इसका फ्यूल कंजम्पशन कितना है, जो कैपेसिटी स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन कितना है, 0.33 लीटर पर किलोवाट आवर, ठीक है, 0.33 लीटर पर किलोवाट आवर। तो अगर मैं इसको आपस में डिवाइड कर दूं तो लीटर और लीटर कैंसिल हो जाएंगे और आवर और आवर भी कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, किलोवाट, किलोवाट बचेगा। तो वो जो किलोवाट बचेगा वो मेरा आंसर यहाँ पर आ जाएगा किलोवाट का, ठीक है। तो मैं 70 से डिवाइड करता हूँ 0.33 को, ठीक है, हम्म, 70 डिवाइड बाय 0.33, तो ये क्या हुआ, दो सौ बारह, दो सौ बारह पॉइंट वन टू, ये मेरा आया किलोवाट। अब समझ रहे हैं ना ये किलोवाट क्यों आया, क्योंकि 70 से मैंने 0.3 को डिवाइड किया है, 0.33 को, तो लीटर और लीटर कैंसिल हो गए, आवर और ये आवर कैंसिल हो गया, तो जो बचा यूनिट क्या बचा, किलोवाट बचा, तो ये किलोवाट यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब ये जो किलोवाट आया, इस किलोवाट को मैं यहाँ पुट कर देता हूँ। तो कॉस थीटा का वैल्यू कितना दिया हुआ था, वो दिया था 0.8 दिया है क्वेश्चन में, 0.8 किलोवाट का वैल्यू आ गया है दो सौ बारह point one two divide by K V A निकालना है, ये हमारा हो गया के वी ए। तो के वी ए क्या हो जाएगा, दो सौ बारह दशमलव एक दो डिवाइड बाय ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक है।
दो सौ बारह दशमलव एक दो divide by zero point eight, ये कितना हो गया? दो सौ पैंसठ दशमलव एक पाँच, ठीक है, दो सौ पैंसठ दशमलव एक पाँच ये के वी ए आ गया। तो ये ऑप्शन में है क्या? तो ऑप्शन में आप देख सकते हैं दो सौ पैंसठ के वी ए दिया हुआ है, तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है ये न्यूमेरिकल जो है यहाँ पर नहीं है तो ख़त्म होता है, ठीक है। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और जो मैंने दो तीन क्वेश्चन छोड़े हैं ताकि जो वीडियो है लंबा ना बने, अगर उनके क्वेश्चन के सॉल्यूशन आपसे नहीं हो रहे हैं तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं आपको कमेंट में उस उन क्वेश्चनों के जो सॉल्यूशन है वो करके दे दूँगा, ठीक है। Thank you, thank you very much.